अस्सलाम वालेकुम students, I hope you are well. So आज जो है हमारा जो चैप्टर है, हमने लास्ट टाइम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर डिस्कस किया था, fundamental principle of organic compound, ठीक है। सो, हमने वो चैप्टर डिस्कस कर लिया था। उसका जो है एक पार्ट, लास्ट पार्ट जो था आइसोमेरिज्म का ना, तो वो रहता है, वो फिर थर्ड पार्ट होगा कि दो पार्ट मैंने अपलोड कर दी है, ठीक है। और वो जो है एक बेसिक चैप्टर है, अगर वो आपको नहीं, जिसने जिस स्टूडेंट ने वो नहीं देखा होगा तो आगे की केमिस्ट्री फिर उनको फिर अल्लाह ही हाफिज़ है, <laughs> सॉरी अल्लाह तो हम सबका ही हाफिज़ है, मतलब फिर उनको समझ नहीं आने वाला। तो इस वजह से मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि पहले वो लेक्चर जाके देख लें। थर्ड पार्ट जो आइसोमेरिज्म का है, ठीक है, वो मैं कवर करवाऊंगी, लेकिन फ़िलहाल हाइड्रोकार्बन पे मैं जा रही हूँ, ठीक है। Hydrocarbon, chemistry of hydrocarbon, जो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का सेकंड चैप्टर है, जो कि बहुत बड़ा है, और मैं आ, मुझे लगता है कम से कम तीन या चार दिन तो लग जाएंगे इसको कंप्लीट करवाने में। और सेकंड, आप लोग यार आप लोग कहते हैं कि आपको टेस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है। जब मैं कहती हूँ, मैंने कितनी दफ़ा आपको कहा है कि चैनल की कम्युनिटी पेज पे जाके वहाँ पे आप सारी अपडेट ले ली ले ली मतलब वहाँ पे अपडेट हो, सब कुछ मैंने अपडेट कर दिया हुआ होता है, लेकिन फिर भी आपके सेम क्वेश्चंस होते हैं, मैम टेस्ट का नहीं पता, मैम चैप्टर्स कौन से हैं। या तो आप ग्रुप को ज्वाइन कर लें या तो आप चैनल की कम्युनिटी पेज को विजिट किया करें। ये दो चीज़ें आप कर सकते हैं, इन दोनों में से आप कुछ भी नहीं करते। अच्छा, ग्रुप का कहो तो ग्रुप का लिंक नहीं मिलता आपको, लिंक सब कुछ जाके कम्युनिटी पेज पे लिंक मौजूद है, बॉयज़ का और गर्ल्स का सेपरेट ग्रुप, दोनों लिंक मैंने दिए हुए। अच्छा, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं, दोनों में इनरोल हो जाते हैं, दोनों में ऐड हो जाते हैं। ऐसे नहीं करना। देखिए, बॉयज़ बॉयज़ वाले ग्रुप में जाए, गर्ल्स गर्ल्स वाले ग्रुप में जाए, ठीक है। दोनों में सेम चीज़ें ही शेयर होती है। ऐसा नहीं कि मैं गर्ल्स को फेवर करती हूँ, बॉयज़ को, <laughs> सेम चीज़ें ही शेयर होती है, ठीक है। सो ये सारा इंट्रोडक्शन था टेस्ट के बारे में। कम्युनिटी पेज पे जाके अपडेट ले लीजिएगा, अगर नहीं तो फिर ग्रुप को ज्वाइन कर ले, लिंक मौजूद है वहाँ पे, ठीक है। अगर फिर भी आपको लिंक नहीं मिला तो अभी तो मैंने वो नंबर भी दिए हुए, दो नंबर दिए मैंने, उस दो नंबर पर किसी भी एक नंबर पर मैसेज करें, वो आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे। सिंपल कर दिया अब तो बिल्कुल मैंने। अच्छा, हमने लेक्चर का जो है दो मिनट ज़ाया कर दिए इस पर। अब दोबारा से मुझे ये मैसेज नहीं कीजिएगा, मैम ग्रुप लिंक मैम कैसे ज्वाइन करें, टेस्ट सेशन क्या। सो, देखिए, आपको मैंने सब कुछ बता दिया है। एक दूसरी वीडियो मैं अपलोड करूँगी, ठीक है, जिस पे मैं आ, आपको दोबारा से दिखाऊंगी जाके बाकायदा चैनल पे। सो let's start करते हैं हाइड्रोकार्बन। देखिए, हाइड्रोकार्बन जो है ना, हाइड्रोकार्बन मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि हाइड्रोकार्बन की डेफिनेशन क्या है। आप लोग क्या समझते हैं, what is hydrocarbon? तो आपने कहना है the organic compound which are composed of only carbon and hydrogen, मतलब वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें सिर्फ क्या हो, जिसमें कार्बन हो और हाइड्रोजन हो, सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन हो, तो इसको क्या कहते हैं? हाइड्रोकार्बन। इसके नाम से आपको पता नहीं चल रहा क्या? Hydro, hydro mean hydrogen, carbon mean carbon. तो ये तो मतलब रट्टा लगाने की बात ही नहीं है, ये बताने की भी बात नहीं है, रट्टा तो दूर की बात है। तो हाइड्रोकार्बन नाम से ही जाहिर है, हाइड्रो मीन हाइड्रोजन, कार्बन मतलब कार्बन। तो आपने सिंपल करना compound composed of only carbon hydrogen. जो सेकेंड ईयर का पेपर देंगे उसमें ये डेफिनेशन लिख के आ जाइएगा। अच्छा, उसके बाद हाइड्रोकार्बन की डेफिनेशन बता दी। अब हम चलते हैं हाइड्रोकार्बन की क्लासिफिकेशन। तो जो लास्ट क्लासिफिकेशन मैंने ऑर्गेनिक कंपाउंड की बताई थी, सो वो अगर किसी ने नहीं देखी और डायरेक्ट ये देख रहा है, फिर जब वो देखेगा फिर कंफ्यूजन होगी, तो सीक्वेंस वाइज चले। सो अब हाइड्रोकार्बन, अगर मैं थोड़ा सा इसको रेस करूँ क्योंकि यहाँ पे मैंने कच्चा जो कर दिया है। अच्छा, हाइड्रोकार्बन की क्लासिफिकेशन दो, हाइड्रोकार्बन को फर्दर दो में डिवाइड किया गया है। एक है ओपन चेन, ठीक है, दूसरा क्या है? क्लोज चेन, ठीक है, मतलब क्लोज है, बिल्कुल क्लोज है, इस तरह से ये बिल्कुल क्लोज है ना। और एक है ओपन चेन, मतलब खुला हुआ है, जैसे ये देखिए नीचे से खुला हुआ है, ये ये देखिए ऊपर से खुला हुआ है, ये ओपन चेन है, ठीक है। अच्छा, ओपन चेन को एलिफेटिक भी कहते हैं, aliphatic hydrocarbon. So open chain को क्या कहते हैं? एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं, ठीक है। और क्लोज चेन को साइक्लिक हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं। ये तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, लास्ट टाइम भी बताया था मैंने कि क्लोज चेन को साइक्लिक, जाहिर सी बात है क्लोज है तो साइक्लिक फॉर्म में होगी ना, साइकिल क्या होती है? क्लोज ही होती है, ठीक है। ओपन चेन को क्या कहते हैं? एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अच्छा, अब ओपन चेन हाइड्रोकार्बन और एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन, इसको फर्दर डिवाइड किया गया है। फर्दर इसकी दो कैटेगरी है, एक है सेचुरेटेड, दूसरा क्या है? अनसेचुरेटेड। सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या आएगा? आप लोग क्या समझते हैं सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन? लास्ट टाइम भी मैंने बताया हुआ है, ठीक है। तो सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन लास्ट टाइम जो हमने डिटेल में बात की है तो वो इस वजह से की, जब जब आगे आए तो आप लोगों को बार बार बताना ना पड़े, ठीक है। तो सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में क्या होता है? सिंगल बॉन्ड होते हैं, मतलब जो है बॉन्ड जो होते हैं वो सेचुरे सेचुरेशन होती है उसमें, मजीद किसी एटम के आने की गुंजाइश नहीं होती, मीन सिंगल बॉन्ड होता है। सॉरी मैंने स्टैंड हिला दिया, मीन सिंगल बॉन्ड होता है, ठीक है। जबकि अनसेचुरेटेड में क्या होता है? अनसेचुरेटेड में डबल बॉन्ड होता है या ट्रिपल बॉन्ड होता है, मतलब इसमें किसी के आने की गुंजाइश होती है, ठीक है। इसमें एक एटम को हम ऐड कर सकते हैं, इसमें दो तीन, दो को कर सकते हैं, तीन को, ट्रिपल बॉन्ड है ना, मतलब डबल और ट्रिपल बॉन्ड जो कि अनसेचुरेटेड कैटेगरी में आते हैं। डबल बॉन्ड किस में होगा? वीडियो को पोस्ट करके कमेंट करें। अल्कीन में होगा ना। ट्रिपल बॉन्ड किस में होगा? अल्काइन में होगा। सब कुछ बता चुकी हूँ मैं, ठीक है। सो ओपन चेन में आपने दो कैटेगरी देखी, सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जिसमें आपने अल्केन देखा कि भाई उसमें मैम दीना ने बताया था लास्ट टाइम भी कि उसमें सिंगल बॉन्ड होता है, और उसका जनरल फार्मूला भी मैंने लास्ट टाइम बताया था, सेम जनरल फार्मूला भी लिखा हुआ है, C N H two N plus two general formula, और उसकी सारी होमोलोगस सीरीज मीथेन इथेन को मैंने करके भी दिखाया था और आपको होमवर्क भी दिया था कि प्रोपेन से ऑनवर्ड डिकेन आपने सारे जो है होमोलोगस सीरीज के जनरल फार्मूला से जो है उनके फार्मूले निकालने और किस तरह से निकालना सिखाया था जनरल फार्मूला से फार्मूला निकालना, वो तो आप वो वीडियो जाके देख लीजिएगा, क्योंकि अगर मैंने इस पर टाइम ज़ाया कर दिया ना तो फिर मेरा कोर्स ही रह जाएगा, जो कि तीन मंथ का हमने कहा है कि तीन मंथ में हम रिवीजन सब कुछ कर लेंगे सिलेबस इंशाल्लाह Mdcat का, तो फिर तो फिर वो नहीं हो पाएगा ना अगर इस तरह से मैं करती रही, ठीक है। तो वो देख लीजिएगा, ये जनरल फार्मूला, उसकी होमोलोगस सीरीज और उसकी प्रैक्टिस, हम प्रैक्टिस होमवर्क भी दिया था, दिया था वो जाके वो वीडियो देख लीजिएगा फर्स्ट वाली, fundamental principle of organic chemistry की। अच्छा ठीक है, सेचुरेट में आपने देख लिया, अनसेचुरेटेड में अल्कीन बताया, डबल बॉन्ड, अल्काइन में ट्रिपल बॉन्ड होता है, ठीक है। इसका general formula C N H two N था। ये बच्चों को देखें, वीडियो पोस्ट करते जाए, कमेंट करते जाए, जिसने जो, जो सीक्वेंस से लेक्चर देखता हुआ आ रहा है, ठीक है। इस तरह से आपका एक ये टेस्ट होगा, ठीक है। और इंशाल्लाह जब बच्चे हमारे साथ बहुत ज़्यादा ज्वाइनिंग हो जाएगी ना, बच्चे थोड़े कम है, तो हम फिर लाइव लेक्चर लेना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। फिर मैं आपसे लाइव बात करूँगी, लेकिन अभी फ़िलहाल हल्का रखते हैं, ठीक है। अच्छा, अल्काइन में देखिए C N H two N minus two, यहाँ पे मैंने बहुत घिचमिच बना दी है क्योंकि नजर नहीं आ रहा आपको फार्मूला, लास्ट टाइम बताया हुआ C N H two N minus two, इस, इसकी भी मैंने प्रैक्टिस, मैंने प्रैक्टिस करके दिखाई थी। और फिर मैंने आपको अल्काइन, अल्कीन और अल्केन तीनों का होमवर्क दिया था कि आपने जनरल फार्मूला की मदद से इनके सारे इथेन टू डिकेन आपने सब कुछ जो है आ, या अल्लाह किसकी कॉल आ गई, ठीक है, आपने सारे क्या करने, सॉरी बीच में जो है डिस्ट्रैक्शन हो गई थी, एक शायद अननोन नंबर था तो उसकी कॉल थी, ठीक है। आ, एक तो समझ नहीं आती, जब भी मैं आपके लिए लेक्चर बनाती हूँ तो कुछ ना कोई ना कोई कॉल करता है, या तो रिश्तेदारों की तरफ से कॉल आ जाती है, तो देखें सॉरी। अच्छा, हम कहाँ पे थे? आ, हम थे, हम मैंने हाँ मैं आपको ये बता रही थी कि भाई मैंने लास्ट टाइम जनरल फार्मूला उसकी प्रैक्टिस भी करके बताई थी, आपको होमवर्क भी दिया था, अल्कीन का भी C N H two N इसकी भी प्रैक्टिस करके बताई थी, alkyne C N H two N minus two, ठीक है। तो आप ये फ़ौरन ब फ़ौरन जो है ना कमेंट करते जाए, जो भी मैं पूछती जाऊँ ना मुझे बोलने की ज़रूरत ना पड़े, जो रेगुलर स्टूडेंट है। अच्छा, उसके बाद ये हमने ओपन चेन को तो डिस्कस कर लिया ना, हाइड्रोकार्बन की जो फर्दर जो है हाइड्रोकार्बन की दो कैटेगरी, ओपन चेन और close chain, mean open chain mean aliphatic hydrocarbon और close chain mean cyclic hydrocarbon. फिर हमने ओपन चेन एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन की फर्दर दो कैटेगरी देखी, एक क्या थी, एक सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जिसमें अल्केन था जिसके standard formula C N H two N plus two था, ठीक है, एग्जाम्पल मीथेन, और उसके फर्दर इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, इन सब के फार्मूला आपने C N H two N plus two से निकालने हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आपने होमवर्क कर लिया होगा। उसके बाद दूसरी जो कैटेगरी थी अनसेचुरेटेड है, जिसमें दो आ जाते हैं, अल्कीन एंड अल्काइन। अल्काइन में अल्कीन में डबल बॉन्ड होता है, उसका formula C N H two N है, ठीक है। और, और उसका जब हम नेम लिखते हैं ना तो आखिर में ईन आता है, मतलब ईथीन, ठीक है। उसमें मैंने बताया था कि मैथ, मैथ वाला मतलब वन कार्बन वाला नहीं होगा, ठीक है, उसमें कोई मिथीन मिथाइन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि भाई डबल और ट्रिपल बॉन्ड दो कार्बन के बिटवीन होते हैं, ठीक है। ये बात मैंने पहले ही बताई थी कि जो डबल और ट्रिपल बॉन्ड होते हैं ना, ये दो कार्बन के बिटवीन होते हैं। तो खुद सोचे मीथेन में कैसे हो ये डबल बॉन्ड होगा, मीथेन में तो होता ही एक कार्बन है। तो जो मीथेन, जो मीथेन मेंबर है ना, वो ना अल्कीन में होता है ना अल्काइन में होता है, वो सिर्फ अल्केन में होता है। ये एमसीक्यूज भी आ सकता है, ठीक है, और बहुत कॉमन एमसीक्यूज होगा जिसमें आप गड़बड़ करेंगे, तो इस वजह से बता रही हूँ, ठीक है। तो ये सब मैं बता चुकी हूँ। उसके बाद हम चलते हैं क्लोज चेन, ठीक है। क्लोज चेन पे, क्लोज चेन क्या है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन भी कहते हैं। उसकी फर्दर क्या है, एलिसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन और एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन, इन दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, ठीक है। अच्छा, ये लास्ट टाइम एक स्टूडेंट्स का मैसेज कमेंट भी आया था, तो मैं दोबारा से यहाँ पर एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखें बेटा, मैंने ये कहा था, अब देखिए हाइड्रोकार्बन की जो सेकंड कैटेगरी है क्लोज चेन, या जिसे हम साइक्लिक हाइड्रोकार्बन कहते हैं ना, अब उसकी फर्दर कितनी कैटेगरी है, फर्दर उसकी दो कैटेगरी है, एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक, ठीक है। अब एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन वो होते हैं जो कि बेंजीन का जो स्ट्रक्चर है ना, उसकी तरह स्ट्रक्चर होता है उसका, उनका बिल्कुल बेंजीन के स्ट्रक्चर की तरह होता है। अब बेंजीन का स्ट्रक्चर आप खुद देखेंगे किस तरह से आपको लग रहा है, इसमें कितने कार्बन है, मैं देखो डॉट डॉट करके दिखा रही हूँ। ये एक कार्बन ये रहा, दो तीन चार पाँच छः, इसमें छः कार्बन है और कितने डबल बॉन्ड है, तीन डबल बॉन्ड है, तीन डबल बॉन्ड है और छः कार्बन है ये, ठीक है। तो ये देखिए बेंजीन का स्ट्रक्चर तो इस तरह से है। एक पीछे फ्यूरोन का स्ट्रक्चर था जो कि नॉन एरोमेटिक की एग्जाम्पल मैंने दी थी। तो बेटा फ्यूरोन और बेंजीन तो बिल्कुल डिफरेंट है। फ्यूरोन तो उसमें कार्बन आप गिन के बताएं कितने फ्यूरोन में, और इसमें कार्बन मैंने अभी आपको बताया सिक्स कार्बन है। इसका स्ट्रक्चर इस तरह से है, ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है, उसका स्ट्रक्चर तो इस तरह से था, आई थिंक वो फाइव कार्बन पे था, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो वो डिफरेंट है बेटा। आ, ये तो हो गया, मैंने बता भी दिया आपकी क्यूरी, वैसे मैंने कमेंट में बता दिया था लेकिन फिर भी मैंने यहाँ बता दिया ताकि बाकी स्टूडेंट जो कंफ्यूज ना हो। और दूसरा पायरिडीन जो था, पायरिडीन देखिए बेंजीन रिंग में आ, जो कि हेट्रोसाइक्लिक की एग्जांपल मैंने बताई थी कि जब बेंजीन रिंग में आ, अब बेंजीन में क्या होता है, सिर्फ कार्बन होते हैं ना, होमोसाइक्लिक की अगर बात की जाए तो बेंजीन उसकी एग्जांपल है। हेट्रोसाइक्लिक में मैंने बताया था कि अगर उसमें जो है कार्बन के अलावा नाइट्रोजन ऑक्सीजन भी आ जाए तो फिर वो हमारे हेट्रोसाइक्लिक हो जाएंगे। तो अगर बेंजीन रिंग में नाइट्रोजन नाइट्रोजन ग्रुप आके आ जाता है या नाइट्रोजन एटम लग जाता है तो फिर पायरिडीन हो जाता है। तो मैंने वो एक एग्जाम्पल बताई थी पायरिडीन, बाकी एग्जाम्पल भी आपकी टेक्स्ट बुक में दी गई है, तो बाकी एग्जाम्पल भी एक दफ़ा देख लीजिएगा, उसका स्ट्रक्चर भी बना होगा, साथ में एग्जाम्पल भी देख लीजिएगा, बस इसको आपने देखना है। देखिए ये लेक्चर इनफ है, ये लेक्चर देखने के बाद आपने अपनी वर्किंग क्या करनी है, लेक्चर को दोबारा से रिवाइज करना है, साथ में नोट्स बनाने, ये जो भी यहाँ मेंशन है इसको जो भी मैं बोल रही हूँ, क्योंकि मैं एक्स्ट्रा बातें बोल रही हूँ, उसको आपने नोट डाउन करना है, ठीक है। आपके लेक्चर नोट्स बन गए, ठीक है। एक तो यहाँ से आपने छापा, ऊपर से जो मैंने बताती रही वो आपने साइड में लिखते रहे, ऊपर से जो आपकी क्यूरी है वो आपने साइड पे लिखी, और जब मैंने आपको आंसर किया उसके आंसर लिख दिया आपने, ठीक है। तो इस तरह से आपके प्रॉपर नोट्स तैयार हो गए। उस प्रॉपर नोट्स से आपने रिवीजन करनी है। रिवीजन करने के बाद क्या करना है, आपने अपनी टेक्स्ट बुक को ओपन करना है, ठीक है। टेक्स्ट बुक को ओपन करने का क्या मतलब, जब आप टेक्स्ट बुक को ओपन करेंगे तो वो टॉपिक देखेंगे, आप देखेंगे कि यार ये तो पूरा ऐसा लग रहा है जैसे मैम दीना हमें सामने बैठ के पढ़ा रही है, क्योंकि मैंने वो लेक्चर आपकी टेक्स्ट बुक से लिया है। अब बच्चे पूछते हैं मैम हम सिंध से हैं, हम पंजाब से, हम के पी के से। बेटा ये लेक्चर तमाम प्रोविंस के लिए है, आप भले फेडरल का बच्चा हो, भले के पी के का हो, भले बलूचिस्तान, जितने भी प्रोविंस है ना, वो लेक्चर देखने के बाद में बुक ज़रा खोल लें, फिर मुझे बताएं कि मैम ये चीज़ थी आपने नहीं बताई, ठीक है। इस यही एम सी क्यूज़ आते हैं, यही बेसिक मटीरियल होता है जो कि पूछा जाता है हर प्रोविंस के स्टूडेंट से। और एम सी क्यूज़ मटीरियल की प्रैक्टिस भी करवानी है बेटा, मुझे बहुत कुछ करवाना है, इस वजह से काइंडली लेक्चर देख लिया करो सीक्वेंस वाइज, मेरे पास इतना वक्त नहीं है, आपको सिलेबस भी कंप्लीट करवाना है, पास पेपर भी करवाने हैं, नम्स के, सिंध के, एन टी एस के, पंजाब के, पता नहीं क्या क्या करवाना है। तो काइंडली साथ जुड़े रहें, अपने फ्रेंड्स को सबको एक ही जगह ले आए, शेयर करें मटीरियल, शेयर करें ग्रुप्स, शेयर करें नॉलेज, ठीक है। दूसरों की मदद करेंगे तो अल्लाह ताला आपके रास्ते भी आसान फरमा देगा। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस बात पे बेहद यकीन है, बेहद, क्योंकि अल्लाह ताला ने मेरे रास्ते बहुत आसान कर दिए हैं, बहुत ज़्यादा। स्टूडेंट कहते हैं मैम आप फ्री ऑफ कॉस्ट, ऐसा तो कभी नहीं देखा, तो ऐसा है, ठीक है। ये सब आपके लिए है। अब आपने सिर्फ क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, कमेंट करना है, मुझे सपोर्ट करना है यूट्यूब के थ्रू, ठीक है। आ, ऐसा नहीं कि मैं बहुत वेल डिपेंडेंट हूँ, नहीं, मैं आप आपकी ही की तरह एक नीडी स्टूडेंट हूँ। मुझे अंदाज़ा है इस बात का, इसीलिए मैं ये वर्किंग कर रही हूँ। जब किसी को अंदाज़ा होता है ना, जब कोई उस स्टेज से गुजरा हुआ होता है, तो पता है वो वो कहता है कि मैं तो इस स्टेज से गुजर गया, मेरे लिए कोई नहीं था, लेकिन आपके लिए मैं हूँ, ठीक है। तो जिस जिस पे गुजरती है ना उसी को पता होता है, मुझ पे गुजरी है। मैं आपको अपनी कहानी आ, सोचती हूँ कि बताऊँ, लेकिन सच बताऊँ तो बताने का हिम्मत ही नहीं होती बताने की, ठीक है। तो आप लोग शायद ये समझते हैं कि हम यहाँ तक जो पहुँचे हैं या ऐसे ही हम पहुँच गए। मैं तो आपसे भी बहुत ज़्यादा नीडी स्टूडेंट हूँ, ठीक है। लेकिन ये सब आ क्यों? क्योंकि मैं ये सब कुछ फेस कर चुकी हूँ, ठीक है। सो मजाक ना करें अपने पेरेंट के साथ, अपने टाइम के साथ मजाक ना करें। अब ये जो मैंने स्टेप लिया है ये जस्ट आप लोग के लिए है, आप लोग के लिए लिया है, और इससे इससे इंशाल्लाह फ्यूचर में मैं आपको आपके लिए और मज़ीद अच्छा करूँगी, इतना अच्छा करूँगी कि आप लोग की सोच नहीं होगी। बस आप लोगों ने सपोर्ट दिखानी है, ठीक है। अच्छा, हम कहाँ पे थे? एरोमेटिक एरोमेटिक कंपाउंड में जो जो बेंजीन की तरह स्ट्रक्चर होता है वो एरोमेटिक में आता है। देखिए एरोमेटिक मतलब बेंजीन लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। इसके एग्जांपल मैंने बेंजीन दिखा दिया, उसका स्ट्रक्चर भी बता दिया। अच्छा, क्लोज या साइक्लिक हाइड्रोकार्बन की दूसरी कौन सी टाइप है? एलिसाइक्लिक। एलिसाइक्लिक हाई में क्या आ जाता है, जिसमें जिसमें जो है स्ट्रक्चर बेंजीन लाइक नहीं होता, ठीक है, वो एलिसाइक्लिक में आ जाते हैं। देखें ये साइक्लोप्रोपेन, इसमें आपको बेंजीन लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है? नहीं, ये साइक्लोप्रोपेन है, मतलब इसमें कितने प्रोपेन क्यों कह रही हूँ और साइक्लो क्यों कह रही हूँ? साइक्लो मतलब साइक्लिक साइक्लिक कैटेगरी का कैटेगरी है ना, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन का ही एक टाइप है ना, तो साइक्लिक साइक्लोप्रोपेन इस वजह से कह रही हूँ। देखें ये एक साइकिल की तरह बना हुआ है, बंद है। अब प्रोपेन क्यों कह रही हूँ, क्योंकि इसमें तीन कार्बन है। आपको अब वो स्टूडेंट जो कि बिल्कुल अभी मतलब उनको नहीं पता किस तरह से तीन कार्बन देखें, ये एक जो निकली है ना, ये देखें अगर मैं यहाँ करके दिखाऊं, एक कार्बन तो ये रहा, ठीक है, एक कार्बन ये रहा। अगर मैं थोड़ा सा इसको साफ करूँ क्योंकि बहुत घिचपिच हो गई है ऑलरेडी। देखिए अब मैं अगर आपको बताऊँ कि किस तरह से ये साइक्लोप्रोपेन कह रही हूँ मैं, आपने रट्टा नहीं लगाना। देखिए ये इस, इस तरह से बना हुआ है ना, तो इसका मतलब एक कार्बन ये रहा, ठीक है, एक कार्बन ये रहा, एक कार्बन ये रहा, तो ये साइकिल की तरह है, मतलब बंद है, तो मैंने साइक्लो बोल दिया और तीन कार्बन है तो प्रोपेन बोल दिया। अच्छा एन क्यों बोला, क्योंकि कोई डबल बॉन्ड नजर आ रहा है आपको? नहीं, तो सिंगल बॉन्ड है तो आप क्या करेंगे, अल्केन में क्या आ रहा था आखिर में, ए एन एन, ठीक है। अगर डबल बॉन्ड होता तो क्या आता, ईन, तो मैं क्या बोलती, साइक्लोप्रोपीन। अभी तो कोई डबल बॉन्ड नहीं है ना इसमें, सिंगल है तो साइक्लोप्रोपेन। अगर ट्रिपल बॉन्ड हो तो क्या बोलती, साइक्लोप्रोपाइन, ठीक है, इस तरह से होता है। इस तरह से ये देखिए इसमें क्या है, ये एक स्क्वायर है, मतलब इसमें कितने हैं, एक दो तीन चार, इसमें चार कार्बन है, इसमें चार कार्बन है, चार कार्बन मतलब ब्यूट, ब्यूट होगा, और साइक्लो, साइक्लो ब्यूट तो पता चल गया। अब इसमें देखिए डबल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड आपको दिख रहा है, इसमें डबल बॉन्ड है, मतलब ईन आ रहा है, इसके आखिर में ईन आएगा क्योंकि डबल बॉन्ड है तो साइक्लोब्यूटीन होगा ये, ठीक है। तो ये देखिए मैंने दोनों एग्जाम्पल दे दी ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो हमने ये हाइड्रोकार्बन को पूरा डिस्कस कर लिया है। क्लोज चेन का दोबारा से बता देती हूँ, एलिसाइक्लिक, एरोमेटिक। एरोमेटिक जो बेंजीन लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, बेंजीन एग्जाम्पल ले ले, स्ट्रक्चर बता दिया। एलिसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन जो कि साइक्लिक हाइड्रोकार्बन की टाइप है, उसमें साइक्लोप्रोपेन आ जाता है, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोब्यूटीन, साइक्लोब्यूटेन, ठीक है, मतलब ये आ सकता है, ठीक है, साइक्लोब्यूटीन, साइक्लोब्यूटाइन, साइक्लोप्रोपाइन, ये मैंने दो एग्जाम्पल दी है, ठीक है, इसके अलावा भी हो सकती है, ठीक है। सो ये मैंने आपको हाइड्रोकार्बन की बहुत डिटेल में बता दी है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं। यार इतना।